हलो फ्रेंड एक बर फिर से आप सब का हमारे चैनल पर बहुत वो स्वागत है तो फ्रेंड्स आज हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से जो चैक कर सकते हो कि आपको जो धरन हुई है या नहीं हुई है तो ये पता लगाने के लिए हम है जो दो तरीके से आपको बताएंगे कि आप अपनी नाभी को किस तरीके से चाय करें ताकि आपको पता चल जाए आसानी से तो फ्रेंट्स ये दिए आपको उमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को जरूर जरूर सबिस्क्राइब करें धरन का पता लगाने का जो आसान तरीका बहुती है जो सरल है आप है जो आसानी से अपने घर पे पता लगा सकते हो कई बार क्या होता है कि हम ज्यादा बजन उठा लेते हैं और अचानक पैर रखते हैं तो हमें जो जटका सा लगता है पेट में तो हमारे जो सरीन में क्या होता कि कुछ नैसे है जो उचक उचक हो जाती है तो इससे क्या है कि हमारे पेट में जो दरद है ये सब होने लग जाता है कई कई बार देखा गया कि उल्टी सरदर्द ये भी साथ में होने लग जाता है तो इन सब का है जो पता हम कैसे लगाते हैं कि परफेक्ट तरीके से हमें धरन हुई या नहीं हुई या ऐसे हमारे पेट में धरद हो रहा है तो इसका पता लगाने के लिए हम आपको प्रेक्टिकल करके दिखा रहे हैं तो आप देख सकते हो सबसे पहले क्या करना आपको अपनी चारूं अंगुलियों को है जो एकदम है जो अच्छे से पास में लेके आना है इस तरह से आपको अपनी अंगलियों को एकदम से इकठा करना है तो इसी तरीकी से हम आपको बताएगे अपनी नाभी के अंदर है आपको इनको दबाना है हलका सा दबाव देते हुए आपको महसूस करना है अपनी पेट की जो धड़कन होती है नाभी के पास में उसको है जो आपको मैसूस करना है यदि यहां पे यदि नाबी के नीचे आपको दड़कन की वास सुनाई देती है तो मान लेना है कि आपको जो धरन नहीं है क्योंकि यदि सेंटर में आपकी दड़कन होगी तो आपको बिल्कुल धरन नहीं है और कोई दरद है आपको इस तरीके से और यदि यहां पर आपको जो धरकन की वाद नहीं सुनाई देती है धक दक की वाद तो आपको मानना है कि आपको धरन हो चुकी है तो अभी ये पता लगाएंगे कि हमारी धरन है जो किस तरफ से है तो ये लगाने के लिए हम सबसे उपर की तरफ चलेंगे एक इस्टेप पर अब एम पर देखेंगे कि आपको जो धरन है या नहीं है यहां पर दबाव देके आपको देखना है कुछ-कुछ दूरी पे तो यहां पर दबाव देके आपको महसूस करना है कि यहां पर क्या हमारी यहां पर दड़कर के वाज सुनाई देती है जहां पर हम दबाव दे रहे हैं तो यह दिया आप उपर की तरफ नहीं है तो आपको जो और साइड की तरफ भी देखना है तो वहां तक आप महसूस कर लीजी इतनी दूर वैसे नहीं जाती है थोड़ा सा हलका से दूरी पे आपको चेह करना है कि आपकी नाभी है जो किस तरफ से स्किसकी हुई है तो इस तरफ से हमने देख लिए अभी यहां पी हम है जो मैसूस करेंगी तो इस तरफ से आपको क्या करना कि चारू तरफ से है जो हलका दबाव देते हुई मैसूस करना कि हमारी धड़कन है जो किस तरफ से है जो मैसूस हो रही हमें यानि हमारी दो धरण है किस तरह से हो चुकी है हमारी नाभी किस तरफ से सरक चुकी है जब हमें ये पता चल जाएगा कि हमारी धरण है वो किस तरफ से है तो हमें महसूस हो जाएगा कि हमारी धरण है जो इस तरफ से है जो ठीक करना एकदम से तो आपको चारू तरफ से इस तरह से दबाव देते हुए महसूस करना है और यदि आप नाभी में दबाव देते हो तो वहां पर महसूस होता है तो माल लेना है कि आपको बिल्कुल धरन नहीं है बलकि कोई और दरद है इसलिए आपको जल से जल डोक्टर से सला लेनी वैसे धरन चेकरना बहुती आसान तरीका होता है और कोई भी है जो इस तरीके से चेक कर सकता है घर पे ज़रूरी नहीं हर बार हमारे पेट में धर्द हो तो धरन हो कई बार और प्रोब्लम भी होती है उसकी बज़े से है जो पेट में धर्द हो सकता है तो जब आपको एकदम से पता चल जाए तो उसके बाद ही है जो आपको उपाय करने चाहिए पहले ये पता लगाना चाहिए आपको धरन हुई है नहीं हुई है तो इस तरह से आप है जो एक बाद चेक कीजिए और फ्रेंड्स आपकी रिक्ष्ट है जो हम जल्दी पूरी करने की कोशिस करेंगे एक या दो दिन में किया आपका मसाज वीडियो है जो जल्द से आएगा दूसरी लेड़ी से हम मसाज करके आपके पास जल्दी है वे वीडियो भेज देंगे तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए फ्रेंड्स हम पूरी कोशिस कर रहे हैं आपका वीडियो जल्द से जल्द है जो अपलोड करने की तो इस तरीके से आप है जो एकदम से महसूच करें और उसके बाद आप हमें कमेंट करके बताए कि आपको धरन हुई या नहीं हुई है और यह दिए आपको यह है जो step समझ में नहीं आता है तो हम दो तरीके की step और बता देंगे कि किस तरह किसे आप है जो अपनी धरन है जो चेक करो इससे भी आसान तरीका है जो आपको बता देंगे जिसे कोई भी है जो यह पता लगा सकता है तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चेनल पर नहीं हो तो चेनल को ज़रूर जरूर सबिस्क्राइब करें ऐसी अपना प्यार और सपोर्ट बना की रखें हम हर रिक्वेस्ट आपकी पूरी कुन्ने की है जो कोशिस कर रहे हैं बस थोड़ा साफ को वेट करना होगा दिये थैंक्यू सो मच फ्रेंड्स